बड़ी खबर बता दें आपको, Nandigram में mamata Banerjee का रोड शो जारी है। व्हीलचेयर पर mamata Banerjee का शक्ति प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। Nandigram में ही डेरा जमाए हुए हैं mamata Banerjee. 5 दिनों तक कैंपिंग करेंगी mamata Banerjee Nandigram में और लोगों से वोट मांगेंगी अपने लिए। 1 अप्रैल तक Nandigram में ही वो रहेंगी। News nation संवाददाता धीरेन्द्र पुंडीर की एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
Nandigram में mamata Banerjee का 5 दिन का ये दौरा यूं तो राजनीति के लिहाज से थोड़ा अलग माना जा सकता है, क्योंकि कोई शायद ही मुख्यमंत्री हम लोगों ने हाल के वर्षों में अपने विधानसभा सीट पर इतना समय देते चुनाव, और ख़ासतौर से अगर क्षेत्रीय पार्टियां जो कि व्यक्ति आधारित पार्टियां होती हैं उसमें mamata Banerjee जो अकेली स्टार कैंपेनर हैं, स्टार प्रचारक हैं, और वही इस पूरी जो BJP के केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से आई हुई नेताओं की एक भीड़ है उसके सामने अकेली चुनौती देती हुई दिखती हैं। वो अगर 5 दिन किसी एक जगह रुक जाती हैं तो यकीनन बाकी तमाम सीटों पर उनके प्रचार पर असर ज़रूर पड़ता होगा। लेकिन mamata Banerjee का कल के बाद हम लोगों ने 2 रैलियों के बाद बिरुलिया बाजार में जिस तरह उन्होंने अपने उस आरोप से अलग हटी कि उनके खिलाफ दुष्कृति की गई थी, यानी कोई साजिश थी, उससे हटी हैं। उन्होंने ये भी बताया कि वहाँ किस तरह उनकी मदद की गई थी, और इसके साथ साथ उनके मंच पर जिस तरह भजन बसंत उत्सव के नाम के दौरान और उसमें जय श्री कृष्ण के साथ जय राम का भी नारा था, तो मंच भजन का हिस्सा था। तो ये एक बदलते हुए परिवर्तन देख रहे हैं, और ये राजनीति मजबूर शायद कर रही है उनको Nandigram के हालात कि उनको इस तरह की चीज़ें करनी पड़ रही हैं जिसको वो अमूमन अभी तक उनसे नहीं सुना जा रहा था। Nandigram की ये सड़कों से लोगों से जो बातचीत करना चाह रही हैं, वो जिस तरह से उन्होंने दोनों सभाओं में कल की Nandigram में रायपाड़ा और बिरुलिया में तमाम लोगों को अपने पुराने वक्त की याद दिलाई। ये देखिए कुछ कुछ आपको कहीं कहीं महिलाओं की भीड़ दिख रही है। ये बात हमेशा से बड़ी मानी जाती है कि mamata Banerjee का जो महिलाओं का है वो सबसे अलग है, वो वाकई अलग रहता है, तो वो लोग उनके साथ जुड़ती भी हैं। तो इस समय इसको देखें तो आज ये एक रोड मार्च और सभाएं हैं 3, उसके बाद फिर कल एक रोड मार्च और सभाएं हैं। आज ये Nandigram सेकंड की तरफ है, फिर उनको Nandigram 1 में जाना है। कल का उनके प्रोग्राम Nandigram 1 के हैं। और अगर आबादी के लिहाज से देखा जाए जो धार्मिक समुदायों की तरफ से, चूँकि इस पूरे चुनाव में धार्मिक समुदायों पर भी काफ़ी जोर है, इसीलिए अगर हम कहें तो जो Nandigram 2 है उसको परंपरागत तौर पर इस वक्त mamata Banerjee जी का हिस्सा, वो इससे उनका बहुत ज़्यादा वोट नहीं है। कहा जा रहा है कि इधर शुभेंदु काफ़ी प्रभावी है, और जिस तरह से जब ये रोड मार्च शुरू हुआ था, जिस जगह से शुरू हुआ था, वहाँ आपने देखा किस तरह से सड़क पर, Nandigram की उस सड़क पर भी, वहाँ सड़क के दूसरी तरफ पूरी तरह से जो BJP के वोटर, पोस्टर, झंडे, बैनर, वो तमाम चीज़ें लगी हुई थी। तो ये रोड मार्च किस तरह से उनके लिए मुफीद होगा, ये 2 मई को पता चलेगा। लेकिन इस वक्त पहली बार ऐसा हो रहा है कि उनको 5 दिन अपने क्षेत्र में लगाना पड़ रहा है, ये ज़रूर है। और ये इस बात की तरफ इशारा है कि Mamata Banerjee समझ रही हैं कि Nandigram की लड़ाई आसान नहीं है। वीडियो जर्नलिस्ट हरीश के साथ धीरेन्द्र कुंडू, News nation.